नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक मेरे साथ। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है, आप पुरुष जातक हैं और देखिएगा आपकी हथेली में ये आपकी जो है हृदय की रेखा है, ये आपके मस्तिष्क की रेखा है और ये निश्चित रूप से आपकी जीवन की रेखा है। यहाँ से निकल करके चंद्रमा के प्रभाव लेके जाती हुई ये आपकी करियर और धन की रेखा है जो बृहस्पति की ओर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और आने वाले समय में अच्छे संकेत देती हुई भी दिख रही है। इन चारों रेखाओं से आपकी हथेली में एक अंग्रेजी का अक्षर एम है न, वो आकृति बन रही है। निश्चित रूप से ये आकृति बता रही है कि आपके जो पंच तत्व हैं, जिन्हें हम पंचभूत कहते हैं, जिससे शरीर बना है और जिनको हम अंग्रेजी में फाइव एलिमेंट कहते हैं, आपके शरीर के जो सातों चक्र हैं, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर देखें तो भगवान शिव देवादिदेव महादेव आपके इष्ट देव हैं और माँ पार्वती आपकी अधिष्ठात्री देवी हैं। और जितनी ज़्यादा शरणागति जाएंगे जीवन में निश्चित ही उतनी दिव्यता को और उतनी भव्यता को आप प्राप्त करेंगे, ये निश्चित है। लेकिन ये इसके ऊपर भी निर्भर करेगा कि आपका समर्पण किस प्रकार का है, आप कितने समर्पित हैं, इसके ऊपर निर्भर करेगा और उसी के अनुसार आपको दिव्यता और भव्यता का जो है एहसास होगा, जीवन में मिलेगा। दूसरा देखिएगा, आपके जीवन में धन की जो स्थिति बन रही है वो यहाँ पे लेट बन रही है। जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष से 35 ईयर से लेकर के और जीवन काल के 55 पचपनवें वर्ष तक, इसके बीच में आप खूब धन कमाएंगे, बहुत अच्छे अवसर आपके पास आएंगे और धन भी आप अच्छा कमाएंगे। और कहीं ना कहीं जीवन साथी का भी बहुत अच्छा साथ मिलने वाला यहाँ पे दिखाई दे रहा है इन वर्षों के अंदर, और उसके कारण भी धन में वृद्धि होगी, कहीं ना कहीं आपकी आमदनी बहुत अच्छी बढ़ेगी। और जीवन में जो बहुत ज़्यादा संघर्ष चल रहा है, रुकावटें चल रही है, जीवन में जो थोड़ी दरिद्रता की स्थिति आ रही है, ये चीज़ रुक जाएगी। आपके करियर में, आपके धन में अस्थायित्व आना शुरू हो जाएगा और आप अपने जीवन साथी के लिए भी कहीं ना कहीं लक्की साबित होंगे।
ये स्पष्ट यहाँ पे दिख रहा है। जीवन काल का पैंतीसवां वर्ष से स्थिति जो है ठीक होने बैठ जाएगी, ये स्पष्ट रूप में यहाँ पे कह रहा है। लेकिन फिर भी संघर्ष यथावत रहेगा। क्यों रहेगा? यहाँ पे आप अपने अंगूठे को अगर देखते हैं तो ये निश्चित रूप से यहाँ पे इस प्रकार का बना हुआ दिखाई दे रहा है। तो कहीं ना कहीं जीवन काल में 42 ईयर तक, इकतालीसवें वर्ष तक, बयालीसवें नहीं इकतालीसवें वर्ष तक जीवन में ये संघर्ष को दिखा रहा है। और बहुत जल्दबाजी में, भावनाओं में अति उत्साहित होकर अगर आप गलत निर्णय ले लेते हैं तो धन हानि की संभावना को भी दिखा रहा है। व्यवसाय को, कोई भी व्यवसाय हो, व्यवसाय आपको बड़ा सोच समझकर करना होगा, क्योंकि व्यवसाय में नुकसान की आशंका ज़्यादा दिख रही है। और व्यवसाय करना बहुत ज़रूरी हो, इकतालीसवें वर्ष तक वैसे व्यवसाय आपके जीवन में ज़्यादातर नहीं है, और ख़ासकर वो भी जो है चौंतीसवें वर्ष तक। अगर बहुत करना भी हो आपने, फ़ायदा होने बैठ जाएगा पैंतीसवें वर्ष से। चौंतीसवें वर्ष तक कहीं ना कहीं जो है व्यवसाय बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर करते भी हैं तो पार्टनरशिप में कार्य न करें, इसका ध्यान रखें। खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा, और ख़ासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति लेट बन रही है। हाँ, बयालीसवें वर्ष की आयु से चीज़ें ठीक होने बैठ जाएंगी और छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत अच्छा समय आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन हथेली आपकी ये भी कह रही है कि थोड़ा सा जो है जीवन में स्थिरता आपकी पैंतीसवें वर्ष से आनी शुरू हो हो जाएगी, थर्टी फाइव ईयर से। तो ये अच्छी चीज़ यहाँ पे दिख रही है। लेकिन एक बहुत बड़ी चीज़ आपकी हथेली में है, आपके करियर और धन की रेखा चंद्रमा से निकल करके और बृहस्पति की ओर ले जा रही है, ये बहुत अच्छा संकेत है। दूसरा अगर देखेंगे, आपके अंगूठे में दो लाइनें स्पष्ट रूप से उभर रही हैं, ये लक्ष्मी योग बनाता हुआ दिख रहा है, धन योग बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसे कुबेर योग भी कहते हैं, धन कुबेर योग। और ये योग बहुत बड़ा है, लेकिन ये बहुत बाद में आ रहा है। जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से ये योग यहाँ पे दिखाई दे रहा है और ये बता रहा है लगभग बयालीसवें वर्ष के आसपास अचानक आपको जीवन में बहुत बड़ी तरक्की मिलने वाली है। ये अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रहा है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीज़ों में ये बहुत बड़ी बढ़ोतरी को दिखा रहा है। बयालीसवें वर्ष से ये बता रहा है आप बिल्कुल भी निर्धन नहीं रहेंगे।
गरीब नहीं रहेंगे। लेकिन जब आप जो है बहुत बड़ी सफलता पा लेंगे तो आपके अंदर जो है ईगो प्रॉब्लम आएगी, अभिमान का पुट आ जाएगा, इससे आपको संभल कर रहना चाहिए। हाँ, एक बात बहुत अच्छी रहेगी, आप धार्मिक भी बहुत ज़्यादा रहेंगे जीवन में। धर्म कर्म के कार्यों में आप जीवन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। दान पुण्य से संबंधित चीज़ों में ये अच्छा दिखा रहा है। धन के लिए ये अंगूठा बहुत अच्छा है, ये योग बहुत अच्छा है और व्यवसाय इत्यादि चीज़ों को बयालीसवें वर्ष से शानदार स्थिति में ले जा रहा है और व्यवसाय में विशेष सफलता को भी दिखा रहा है। दूसरा, बयालीसवें से पैंतालीसवें वर्ष के बीच ये बता रहा है कि प्रत्येक दिन आपके पास अच्छा खासा धन आएगा और अगर आपको गाड़ी का सुख नहीं प्राप्त होता है, वैसे तो पैंतीसवें से हो जाएगा, अगर बाई चांस नहीं होता है तो आपको एक लग्जरियस गाड़ी का सुख मिलेगा। अगर अपना घर नहीं बना है तो अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख मिलेगा। और अगर एक अच्छा व्यवसाय आपके पास नहीं है तो बयालीसवें से पैंतालीसवें वर्ष के बीच आप बहुत बड़ा व्यवसाय खड़ा कर लेंगे। तो ये तीन सुख मिलने ही मिलने हैं। और पैंतालीसवें वर्ष में पूर्ण भाग्योदय भी आपका हो जाएगा। बुढ़ापे का समय अगर देखें तो छप्पनवें वर्ष के बाद का समय आपका एक शानदार स्थिति को जन्म दे रहा है। तो धन धन कुबेर योग जो बन रहा है बयालीसवें वर्ष से बड़ा शानदार दिखाई दे रहा है। और फिर ये रेखा भी प्रभाव डाल रही है। ये है मंगल की रेखा। ये रेखा ठीक पैंतीसवें वर्ष से आपके जीवन में बड़ा प्रभाव दे रही है। पैंतीसवें वर्ष से ये बता रही है कि आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने बैठ जाएगा। और ऐसा महसूस आप करेंगे कि जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। दूसरा, ये लकीर इंगित कर रही है आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, आप तीव्र बुद्धि के मालिक हैं, लेकिन इस प्रतिभा का, इस तीव्र बुद्धि को इस्तेमाल करने का, इम्प्लीमेंट करने का प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा है। पैंतीसवें वर्ष से आपको मिलेगा। आपके अंदर सोचने की, आपके अंदर समझने की भगवान की कृपा से विशेष क्षमता है, लेकिन उसका फायदा आपको पैंतीसवें वर्ष से मिलेगा। और ऐसा भी व्यक्तित्व उभर कर आएगा कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का आप सामर्थ्य भी रखेंगे। और धीरे-धीरे आपका व्यक्तित्व भी अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। तो शानदार हथेली आपकी यहाँ पे दिख रही है। एक चीज और देखिएगा, <coughs> सॉरी, आपकी हृदय की रेखा देखें, धीरे धीरे इस प्रकार से मुड़ती हुई इन दोनों के बीच में जा रही है। देवगुरु बृहस्पति का शनि का प्रभाव पड़ रहा है। निश्चित रूप से ये आपकी महत्वाकांक्षाओं में वृद्धि कर रहा है। इसके कारण आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति रहेंगे। आपकी सोच हमेशा पॉजिटिव रहेगी और कहीं ना कहीं आपकी इच्छा भी टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी और इसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े आप करेंगे, कोई जुगाड़ लगाना पड़े लगाएँगे, इन किन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए आप करेंगे, इसका लाभ होगा। आपकी मस्तिष्क की रेखा देखें बहुत अच्छा है, आपका बौद्धिक स्तर शानदार रहने वाला है और कहीं ना कहीं पॉजिटिव सोच रहेगी। जीवन में हर समय कुछ ना कुछ सोचने वाला व्यक्तित्व रहेगा और क्रिएटिविटी आपके अंदर रहेगी, दिमाग से बहुत ज़्यादा काम करेंगे, इसका बहुत लाभ होगा आपको। जीवन की रेखा इस प्रकार से आती हुई पीछे की ओर जा रही है। परिवार को लेकर जो है एक समर्पण की भावना आपके अंदर बनी हुई है और ये हमेशा रहेगी। एक केयरिंग वाला व्यक्तित्व रहेगा और इसका लाभ होगा। यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार से जो है एक चिन्ह बन रहा है जो स्पष्ट बता रहा है धर्म और अध्यात्म में भी आपकी गहरी रुचि रहेगी। आपको निश्चित ही चाहे छोटी यात्राओं का हो लेकिन यात्राओं का मौका मिलेगा, यात्राओं का लाभ मिलेगा। हाँ, आपका जो प्रारंभिक जीवन है ज़्यादातर जो है चौंतीसवें वर्ष तक का, इसमें संघर्ष भी बना रहेगा, लेकिन इसी संघर्ष के बदौलत आप छत्तीसवें वर्ष से हर सुख पाना शुरू करेंगे, हर सुख का भोग करना भी शुरू करेंगे। ये चीज़ बता रही है और यही चीज़ आपकी जो है ये मणिबंध बता रहा है। इसमें दो लकीरें दिखाई दे रही है। इसका मतलब है ये कभी भी मत सोचें कि कोई हस्तरेखा शास्त्री या कोई जन्म कुंडली वाला विशेषज्ञ या कोई अपना बहुत बड़ा रईस दोस्त या रिश्तेदार आपके ऊपर मेहरबानी करेगा या आपकी इतनी बड़ी सहायता कर लेगा कि उसके बल पे आप जीवन में बहुत बड़ी स्तर तक पहुंचेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है। आप स्वयं की मेहनत और स्वयं के परिश्रम से ही जीवन में श्रेष्ठ सफलता अर्जित करेंगे और जीवन काल के चौंतीसवें वर्ष तक संघर्ष बना रहेगा, कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी, लेकिन ठीक पैंतीसवें वर्ष से आप इस संघर्ष से उठकर हर सुख को पाएंगे, हर सुख का भोग करना इस्तेमाल कर लेंगे। ये आपकी हथेली स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बताती हुई दिखाई दे रही है।
अब यहाँ पे देखेंगे, आपने जो है दो मुख्य सवाल पूछे हैं, सबसे पहले वही लेता हूँ। आप पूछते हैं, लिखते हैं, मैं जो भी काम कमाने के लिए करता हूँ। देखो, हर व्यक्ति कमाने के लिए ही काम करता है, ठीक है ना। आप कह रहे हैं मैं जो भी काम कमाने के लिए करता हूँ वो काम लेट होता है और मुझे नुकसान होता है। उसका एक बहुत बड़ा कारण आपकी हथेली में है। आप कोई भी काम करेंगे वो ऐसा ही होगा जब तक इसका उपाय नहीं किया जाता है। क्या काम है देखिएगा, इसका कारण है आपकी रिंग फिंगर और आपका जो है सूर्य का पर्वत। रिंग फिंगर में क्या कारण है देखिएगा, एक पोरवा, दो पोरवा, तीन पोरवा और चार पोरवा। चौथा पोरवा होना गलत होता है। तीन पोरवे ही हथेली में ठीक होते हैं और चौथा पोरवा हुआ इसका मतलब है चीज़ें बिखर रही हैं, चीज़ें ठीक नहीं हैं। ये इसी का द्योतक है। एक तो ऐसे व्यक्ति की आर्थिक स्थिति नाजुक रहती है, मजबूत नहीं होती है। दूसरा, ऐसे व्यक्ति के जो काम हैं वो हमेशा लेट होते हैं और व्यक्ति को नुकसान झेलना पड़ता है। तीसरा, कई बार काम वहाँ तक पहुँच जाते हैं लेकिन बनते बनते रह जाते हैं, काम नहीं बन पाता है और इसका भी भुगतान व्यक्ति को जीवन में करना पड़ता है। ये आपका उंगली है और ये स्पष्ट तरीके से इसके पूर्व कह रहे हैं। अब दूसरा आप देखेंगे, आपका जो सूर्य का पर्वत है ये पूरी तरह से धंसा हुआ है, ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है। और जब ये इस प्रकार से धंसता है तो ये स्पष्ट बताता है कि आपकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, आपके कार्यों में विस्तार नहीं हो रहा है, आपके कार्यों में फैलाव नहीं हो रहा है और उसका जो लाभ होना चाहिए वो आपको नहीं हो पा रहा है। आप जो मेहनत कर रहे हैं, जो परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है वो आपको नहीं मिल पा रहा है। आपके अंदर जो क्वालिटी है, जो योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही है, निखर करके नहीं आ पा रही है। एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। जो प्रयास आपके द्वारा किए जा रहे हैं उन प्रयासों में आप सफल नहीं हो पा रहे हैं और कहीं ना कहीं इसका प्रभाव आपके जीवन के हर आयाम पे पड़ रहा है।
चाहे आपके शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की खुशहाली हो जो होनी चाहिए, जिस प्रकार का उत्साह होना चाहिए जीवन में, जिस प्रकार की ऊर्जा होनी चाहिए, वो नहीं है। अब इसको ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए? यकीन मानिएगा, दो चीज़ें आपको करनी है। एक तो मैं आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया या दिव्य सूर्य क्रिया दूँगा और दूसरा सूर्य उपासना। ये दो चीज़ें आप करनी है, दिव्य सूर्य क्रिया और दिव्य सूर्य उपासना। अगर आप दिव्य सूर्य क्रिया नियमित रूप से करते हैं तो धीरे-धीरे इसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहेंगी। तो दो चीज़ जरूर करिएगा। अब यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार की जो है चीज़ें यहाँ पे बनती हुई दिख रही है, अगर इस प्रकार से देखें तो। लेकिन इसका लाभ तब होगा जब आपका सूर्य उस रूप में आएगा। दूसरा आप सवाल करते हैं, मुझे कौन सा काम करना चाहिए, अभी मैं ठेकेदार हूँ। देखिए, अभी कोई भी काम करेंगे तो स्थिति यही रहेगी, इसलिए जो कर रहे हैं करते जाइएगा और उपाय करिएगा, जीवन में निश्चित ही लाभ होगा। अब मैंने कुछ चीज़ें बता दी हैं आपको, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखेंगे कि ये आपका शुक्र का पर्वत है, बहुत ज़्यादा फूल गया है। इसका मतलब आपका शुक्र वर्तमान में ठीक नहीं है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं मानसिक परेशानियों का आपको सामना करना पड़ रहा है। आपका जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच में गुजर रहा है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो वास्तविक सुख आपको मिलना चाहिए उस सुख से आप वंचित रह रहे हैं। जितनी मेहनत आप कर रहे हैं, जितना परिश्रम आप कर रहे हैं, उतना आपको जो है पूर्णता नहीं मिल पा रही है, फिर भी अभाव की स्थिति बनी हुई है। तो इस चीज़ से निकलने के लिए आपको एक दिव्य योग ध्यान क्रिया मैं आपको दूँगा, उसको जरूर करिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। यहाँ पे देखेंगे निम्न मंगल और उच्च मंगल आपका बहुत अच्छा है, जीवन में बड़ा फायदा दे रही है। एक तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा और कहीं ना कहीं कैसी भी समस्या हो, समस्याओं से भागेंगे नहीं, बस बल्कि उसका सॉल्यूशन ढूंढ ढूंढेंगे और कहीं ना कहीं उस चीज़ में लाभ प्राप्त करेंगे।
आपका बृहस्पति बहुत अच्छा है और इसी की वजह से आप अपने जीवन काल में एक अच्छी स्थिति में हैं अभी भी। बृहस्पति आपका बहुत सुंदर है, श्रेष्ठ व्यक्तित्व दे रहा है। जीवन में निश्चित ही स्वयं भी उन्नति करेंगे ही करेंगे और जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में जीवन में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे। सहयोगी बन के रहेंगे, लेकिन स्वाभिमानी होंगे, अपनी चीज़ में अच्छा खासा नॉलेज रखेंगे। आपका न्यायप्रिय व्यक्तित्व तो हमेशा चर्चा में रहेगा। और एक बहुत बड़ी चीज़, आप अपनी बातों का निर्वहन करने वाले होंगे, दूसरों की मदद जीवन में निश्चित करेंगे। धार्मिक भावनाएं आप में बहुत बड़ी मात्रा में रहेंगी। जहां आपका नॉलेज बहुत अच्छा रहेगा वहां आप आत्मज्ञानी भी होंगे। इस बृहस्पति की वजह से खासकर जीवन के पैंतीसवें वर्ष से अपार मान सम्मान जीवन में आपको मिलेगा। जीवन में बहुत सारा सम्मान मिलेगा, चाहे सड़क का किनारा हो, चाहे महलों की ऊंचाई हो, ऐसे में आपको बहुत अच्छा सम्मान निश्चित तौर पे आगे मिलने वाला है। हाँ, यहाँ पे आपका अगर शनि देखे, शनि थोड़ा बेवजह की चिंताएं देता हुआ दिखाई दे रहा है और कई बार ये जीवन में धोखा करवा रहा है। मानी किसी चीज़ को रिस्क ले लिया और सब कुछ ठीक चल रहा, लेकिन एकाएक जो है वो काम बहुत लेट हो गया और उसमें नुकसान झेलना पड़ गया। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, इससे चीज़ें बेहतर होंगी तो चीज़ें अच्छी रहेंगी। सूर्य के बारे हमने देख लिया, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे देखेंगे ये बहुत अच्छा है, आगे जाके इसका फ़ायदा बहुत अच्छा रहेगा, वाणी की ताकत अच्छी रहेगी और कहीं ना कहीं योजनाबद्ध तरीके से काम करेंगे तो लाभ होगा। चंद्रमा की स्थिति आपकी आगे अच्छी आ रही है, इसका लाभ आपको निश्चित रूप से होने वाला है। चंद्रमा के कारण कुछ ही समय बाद आप देखेंगे आपका मन मजबूत होता हुआ दिख रहा है और एकाएक कुछ ऐसा घटित होने वाला है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल धीरे धीरे बढ़ रहा है और निश्चित ही शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी बढ़िया हो जाएगा। क्रिएटिविटी आपके अंदर आएगी, आप क्रिएटिव रहेंगे, सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से आप दूर रहने वाले हैं। थोड़ा सा जल का सेवन ज़्यादा करें। खाना खाने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है मीठे से तो गुड़ का सेवन जरूर करें। बाकी बहुत शानदार उपाय मैं आपको जो है लिख के और ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ, जरूर करिएगा, बहुत अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।